दोस्तों नमस्कार। आज के हमारे इस वीडियो में मैं एचएफ गाय का दूध बढ़ाने का एक बहुत ही शानदार तरीका हमारे पांचू जी के माध्यम से लेके आया हूं। भाई पांचू जी काफ़ी सालों से, पांचू जी कितने सालों से आप एचएफ गाय रख रहे हैं?
पच्चीस साल।
25 साल से, यानी जब से इन्होंने शुरू किया, आपने एचएफ गाय से ही शुरू किया। 25 साल से ये एचएफ गाय रख रहे हैं और एचएफ गाय की रग रग से ये वाकिफ़ है। और आज इन्होंने जो मुझे एक बात विशेष अभी बताई, हम बात कर रहे थे, मैंने कहा यार गेहूं वगैरह देते हैं कि नहीं देते हैं, तो इन्होंने कहा कि सर गेहूं देने से हमारी एचएफ गायों में प्रॉब्लम हो जाती है, ज्ञापिन में भी कई बार दिक्कत हो जाती है, तो कई बार जो खाली है दूध देने वाली है उनमें भी दिक्कत हो जाती है हाजमे की। यही बता रहे थे ना कि हाजमा जो है वो सही नहीं रहता।
हाँ यार में कहीं
इस वजह से मैंने कहा यार फिर आप अपना रेशियो बताओ कि आप क्या दे रहे हो, ताकि इतने सालों का एक्सपीरियंस हमारे दर्शकों को भी पता चले कि एचएफ अभी आपके पास कितनी एचएफ गाय हैं?
चौदह।
चौदह गाय है और बिल्कुल सीमित गायों के साथ ये कर रहे हैं और बहुत ही अच्छा कर रहे हैं। अब इतने सालों से यहाँ पर काफ़ी मतलब अच्छे तरीके से दूध की सेल भी कर रहे हैं। आप तो कोई डेयरी पे थोड़ी देते हैं, सेल ही करते हैं, डेयरी वाला सिस्टम यहाँ है नहीं, तो सेल ही कर रहे हैं।
नहीं नहीं सेल करते हैं।
तो थोड़ा नज़दीक आइए, मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये अपनी गायों का दूध बढ़ाने के लिए क्या-क्या देते हैं। देखिए पहली चीज़ जो आप ये देख पा रहे हैं ये है बिनोला की खली। बिनोला खली ये दे रहे हैं और बिनोला खली के साथ में ये दे रहे हैं देखिए जो। अब यहाँ इन्होंने एक विशेष बात और रखी है, थोड़ा नज़दीक से दिखाओ, जो विशेष बात और रखी है कि जो और बाजरा ये दोनों यूज़ करते हैं। जो और बाजरा ये दोनों यूज़ करते हैं। आपको पता है बाजरा गर्म तासीर का है और जो जो है वो ठंडी तासीर का है। जब इनसे पूछा गया कि यार आप दोनों कैसे दे रहे हैं, तो ये कह रहे हैं कि ये देने से हमारे इनफर्टिलिटी की शिकायत नहीं होती। और वाकई किसी भी गाय की एआई करो कंसीव कर जाती है। उसके पीछे जो रीज़न है वो रीज़न यही है कि ये दोनों दे रहे हैं तो गर्मी भी नहीं होगी और ठंड भी नहीं होगी। इस वजह से दोनों को मिला करके और ये दे रहे हैं। दोनों को पीस लेते हैं, चक्की लगी हुई है अंदर, दोनों को पीस लेते हैं और पीस करके और फिर दे देते हैं। उसके बाद इन्होंने यहाँ पर दिखाया है, थोड़ा नज़दीक, इन्होंने यहाँ पर दिखाया ये है मक्का, थोड़ा नज़दीक ही रहो। मक्का जो है ये इन्होंने मक्का पिसवाया है और पिसवाया हुआ मक्का आप देख पा रहे हैं। और एक विशेष बात और कि दो प्रकार के, ये कह रहे हैं कि मैं जो फीड यूज़ कर रहा हूँ वो दो प्रकार के फीड यूज़ कर रहा हूँ। एक यह है जिसमें सब चीज़ें मिक्स आपको दिख भी रही है, और एक यह है जो बिल्कुल पैलेट फॉर्म में है। तो दो प्रकार के ये फीड यूज़ कर रहे हैं और दोनों फीड साथ में यूज़ करने की वजह से, इन दोनों को साथ में यूज़ करने की वजह से ये कह रहे हैं कि हमारे दूध में अच्छी बढ़ोतरी हो रही है। तो आप भी इस तरीके का काम कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब इनमें क्या है, इतना ही दे रहे हैं या और भी कुछ दे रहे हैं?
नहीं नहीं इतना ही मिक्स।
इतना दे रहे हैं। इनमें क्या है, बाकी सब चीज़ें बहुत अच्छी है। अगर पांचू जी खली जो आप दे रहे हैं ना, इसमें आप दो प्रकार की खली अगर मिला सके, एक तो जैसे ये बिनोला की है, एक और कौन सी यहाँ सस्ती मिल सकती है?
किसी को नहीं।
कोई नहीं मिलती। अगर आपके एरिया में मिलती हो, जैसे कहीं सरसों की मिलती है, कहीं सोयाबीन की मिलती है और रेट वाइज तिल की मिलती है, तिल की तो आप यहाँ भी मिलती है, तो रेट वाइज अगर कहीं पर भी इतना ज़्यादा डिफरेंस ना हो तो आप दो प्रकार की खली यूज़ करो।
तिल की मिलती है।
देने का तरीका इनका बिल्कुल सिंपल है। किस तरीके से देते हैं?
सब खड़खड़ बीज होते हैं और सब देते समय पंद्रह मिनट पहले बीज होते हैं।
बस ये 15-20 मिनट पहले ही भिगोते हैं, आप घंटा भर पहले भिगो दीजिए, ज़्यादा भिगोने की ज़रूरत है नहीं। तो इन सबको ये तो पिसवा लिया इन्होंने, और ये ये थोड़ी भिगोते हैं, ये भी 15 मिनट के लिए इनको भी भिगोते हैं।
बीज होते हैं।
और बाकी ये चीज़ें हैं जो इनको भिगो करके वो ये देते हैं। खली को कितने टाइम तक भिगोते हैं?
एक घंटा पहले।
एक डेढ़ घंटा पहले, यानी ज़्यादा मेहनत नहीं, एक डेढ़ घंटा पहले ये खली को भिगोते हैं। और अनाज जो है इनको 15-20 मिनट पहले भिगोया और भिगो करके और दे दिया। इसके अलावा कुछ मिनरल मिक्सचर वगैरह नहीं दे रहे हैं क्या आप?
नहीं नहीं।
मिनरल मिक्सचर ऐड नहीं कर रहे हैं?
हाँ ले ले रहे नहीं।
दे रहे हैं क्या? मिनरल मिक्सचर देना, देखो एचएफ गायों के लिए मिनरल मिक्सचर देना ज़रूरी है। और ये देखें क्या क्या लेके आ रहे हैं। तो मिनरल मिक्सचर अगर इसके साथ मिला दिया जाए, जो भी उपलब्ध हो, बहुत ही शानदार रहेगा। यहाँ पर ये लीवर टॉनिक है। अच्छा, लीवर टॉनिक भी आप दे रहे हैं, यस वेरी गुड। और ये नीलजान है जो डिवॉर्मिंग के लिए यूज़ कर रहे हैं, और ये है मिल्को फीड प्लेटिनम। तो मिनरल मिक्सचर चाहे कोई सा भी मिलाओ, मिलाना ज़रूरी है और ज़्यादा की आवश्यकता नहीं रहती है। 25 ग्राम अगर दे दो, इतना ही दे रहे हो, कितना दे इसको जब खिलाते हो उसी समय मिलाते हो ना, बस उसी में डाल देते हो।
हाँ इतना ही। घंटा के अंदर डाल देते हैं।
तो जो दाना मिश्रण है उसी में ये एक चम्मच एक एक, एक चम्मच करके और डाल देते हैं। सबको अलग अलग देते हैं ना आप तो भाई, सबको अलग अलग ये दे रहे हैं क्योंकि इनके पास कम है भाई, सत्रह सोलह गायें हैं तो उनमें ये काम चल जाता है।
हाँ सबको अलग अलग।
अलग अलग देते हैं तो भी आराम से चल जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। ये है डिवॉर्मिंग की दवा। और जब हमने हर वीडियो में बताया कि नीलजान देनी, तो नीलजान का बड़ा पैक ये लेकर के आ गए हैं। और कितनी देते हैं ये?
ये पचास साठ ग्राम हो भी शीशी के अंदर आते हैं।
हाँ हाँ, वो वो तो सौ एम एल की आती है, सौ एम एल की आती है वो।
एक कप एक कप। सौ एम एल।
हाँ, वो शीशी जो है वो एक भर के और सुबह के समय भूखे पेट दे दी जाती है ये। और ये देने के बाद में है लीवर टॉनिक। तो लीवर टॉनिक आप कोई सा ही दे दे, बहुत ही बढ़िया रहेगा। तो यही फॉर्मूला है। डिवॉर्मिंग आप तीन चार महीने से करवाते रहिए, डिवॉर्मिंग करवाने के बाद लीवर टॉनिक देते रहिए, और फिर ये फॉर्मूला, कोई नमक वगैरह यूज़ नहीं करते हैं क्या आप?
नहीं कर।
नमक यूज़ नहीं करते हैं ये। बाकी नमक का भी इस्तेमाल करना चाहिए, नमक बहुत अच्छा रहता है। मैं हर वीडियो में बताता हूँ, जैसे फिटकरी वगैरह, कभी फिटकरी चाटने के लिए रखी नहीं क्या?
नहीं डाला रखा हुआ लाऊं।
अच्छा रखा हुआ है क्या?
हाँ लाऊं।
हाँ लेके आओ, लेके वो भी देख लेते हैं भाई। जो चीज़ चाटने के लिए जैसे फिटकरी हुआ या काला नमक हुआ, सेंधा नमक हुआ, या मार्केट में कई प्रकार के मिन ब्लॉक भी मिलते हैं, मिन ब्लॉक, तो मिन ब्लॉक भी दे सकते हैं। हालांकि मैं ये नहीं कहता कि सब कुछ इनका बेस्ट है, लेकिन भाई ये काफ़ी सालों से कर रहे हैं तो कुछ ना कुछ तो अच्छा मिलेगा ही मिलेगा। नॉर्मली जो एच एफ गायें रख रहे हैं वो यही फॉर्मूलेशन यूज़ करते हैं और इसमें कुछ चीज़ें जो आपको एडिशनल लगी है हमारे वीडियो में हम जो बताते हैं उनके अलावा, तो उनको आप एक्सेप्ट कर सकते हैं और दूध बढ़ा सकते हैं। ये चीज़ें हैं भाई, साधारण सा मामला सारा। ये देखिए, ये उस वहाँ से उठा के ले आए हैं जो गायें चाटती है, ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। क्या है ये?
ये सेंधा नमक।
सेंधा नमक है। तो सेंधा नमक को भी इन्होंने यहाँ पर जगह दी है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि नमक बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो इसी तरीके से ये सेंधा नमक दे रहे हैं। तो कभी काले नमक वाली गाड़ी आए तो वो भी ले आओ और फिटकरी भी ले आओ, तीनों को रख दो।
हम्म हम्म।
जिस गाय को जिसकी कमी होगी ना वो चाटती रहेगी। बहुत ही शानदार है ये। तो ये फॉर्मुलेशन है भाई, आप भी अपनी एचएफ गायों का दूध इस तरीके से बढ़ा सकते हैं।